हेलो फ्रेंड्स, यूके निटिंग में आपका स्वागत है, आज मैं आपके साथ बहुती सुन्दर, बहुती आसान पैटन सियर करने जारी हूँ, इस पैटन को आप और प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं, बनके बहुती सुन्दर हमारा ये पैटन आ जाता है, और फ्रेंट साइड से हमारा ये पैटन बनना इस्टार्ड होता है, दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है, तो प्लीज स फ्रेंट साइड से पैटन की फस्ट रो, तो फस्ट रो में देखिए, पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतारने के बाद देखिए, धागा अपनी साइड करेंगे, और दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और दो, ये दो फंदे उल्टे बुनें, फिर धागा प लेंगे और एक फंदा बना लेंगे अब देखे हमने एक फंदा बनाया फिर इसको हमने लेप निडिल में डाल देना है अब देखे तीन फंदों में से जो पहला फंदा है उसके साथ इस फंदे को एड करके बुन लेंगे तो देखे यह दो का एक कर दिया एक एस्ट्रा सीधे बुन लेने हैं, एक और दो, अब देखे फिर धागा अपने साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुना, फिर धागा पीछे करेंगे, और नेस्ट हमने तीन फंदों में पैटरन डालना है, तो देखे तीन फंदे आगे करेंगे, और दिखाई दिखाय दे रहा है यहां पर ऐह से सलाई टालेंगे और एक फंदा बना लेंगी अब देखे इस फंदे को हमने ऐसे लैटव नीडिल में डाल देना है और देखे तीन फंदों में से देखे यह जो पहला फंदा यह देखे यह जो पहला फंदा है इसके साथ इस फंदे को add करके बुन लेंगे तो देखे यह extra फंदा और पहला फंदा इन दोनों को एक साथ बुन लेंगे फिर देखे नेस्ट फंदे एक एक करके सीधे बुनेंगे सेम प्रोसिस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइट से अपनी फर्स्ट रो कंप्लेट करेंगे प्रंट साइट से हमारी पैटन की फर्स्ट रो कंप्लेट हो गई अब देखे बैक साइट से से केंड रो में देखे पहला फंदा उतारेंगे धागा पीछे और देखे फ्रंट साइट की तरफ से जो फंदा उल्टा आया है इसको हमने बैक साइट से सीधा बुन लेना है फिर धागा अपनी साइड अब देखे फ्रंट साइड की तरफ से जो तीन फंदे सीधे बुने हैं इनको हमने बैक साइड की तरफ से उल्टा बुन लेना है फिर धागा पीछे करेंगे और देखे फ्रंट साइड की तरप से जो फंदा उल्टा आये है इसको हमने बैक साइड से सीधा बुन लेना है फिर धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे आजाएंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर देखे, ये नेस्ट फंदा है, इसको भी हम बैक साइड से सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा प्लिट हो गई अब देखे फृरंट साइड से थर्ड रूप अब थर्ड रूप में देखे पहला फंदा उतार लेंगे अब देखें नेष्ट हमने तीन फंदों में पैटन दालना है तो देखें एक, दो और तीन तो देखें ऐसे सलाई डालेंगे और एक फंदा बना है फिर देखे दो फंदे एक साथ बुनेंगे ये दो का एक हो गया फिर देखे नेस्ट फंदा सीधा बुनेंगे और फिर नेस्ट फंदा हम सीधा बुन लेंगे फिर धागा अपनी साइट करेंगे और देखे एक फंदा उल्टा बुनेंगे एक फंदा उल्टा बुन लेना ह फिर धागा पीछे, अब देखे, नेस्ट तीर फंदों में हमारा पैटन आएका देखे, एक सीधा फंदा है एक उल्टा फंदा है और एक सीधा फंदा है इन तीनों को आगे करेंगे और जो इस पेस दिखाए दे रहा है यहां पर सलाई डालेंगे और देखे एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे फिर इस फंदे को देखे ऐसे लेफ नीडिल में डालेंगे और दो फंदे एक साथ बुन लेंगे यह देखे यह दो फंदे एक साथ बुनने हैं यह दो का एक करेंगे फिर देखे दो फंदे सीधे बुन लेंगे फिर धागा अपनी साइट एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे नैश्ट तीन फंदों में पैटर आएगा तो एक एश्ट्रा फंदा बना देंगे और इसको लेफ नीडिल में डालेंगे फिर देखे, दो फंदे एक साथ बुनेंगे, फिर देखे, ये दो फंदे सीधे भुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइट करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे तीन फंदों में पैटन आएगा, ये दो फंदे एक साथ बुनें, एक एश्टरा फंदा और एक पहले नंबर का फंदा, फिर देखे, ये दूसरा फंदा सीधा और तीसरा फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइट, एक फंदा उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे, अब देखे, नेश्ट दो फंदे हमने सी सीधा तो देखे ये फ्रंट साइड से हमारी थार्ड रोव कंप्लीट हो गई अब देखे बैक साइड से फोर्थ रोव अब फोर्थ रोव में देखे पहला फंदा उतार लेंगे फिर देखे नेस्ट फंदा उल्टा बुनेंगे फिर देखे नेस्ट फंदा भी उल्टा आए उसको back side से सीधा बुनेंगे, धागा अपनी side तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे, यह देखे यह front side से हमारे pattern वाले फंदे हैं, तो यह देखे back side से हमारे तीन फंदे उल्टे आगे, फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी side तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी साइड तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी साइड तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे पिर देखें, last का फंदा, उLTA तो देखें, ये back side से हमारी fourth row complete हो गई अब देखें, front side से fifth row fifth row में हमारा pattern repeat होगा अब हमने अपने pattern को ऐसे ही repeat और shift करते जाना है और बने के देखें, हमारा pattern कुछ इस तरों से आ जाएगा ये देखे आप इसे किसी भी प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो किरपया लाइक करें, सियर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नहीं हो तो प्लीज सस्क्राइब करना न भूलें थैंक्यू झाल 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 झाल